Hello friends, welcome back to my channel तो आज की वीडियो में मैं आपको unbox करके दिखाने मेला एक बहुत ही मज़ेदार accessories जो की एक budget में आने वाला accessories है आप सभी के in future कभी भी काम आ सकता है तो ये आप देख सकते हैं ये है मेरे पास Benro का बहुत ही मज़ेदार एक digital tripod है और इस tripod का model number है Benro का T560 और ये एक budget range में आने वाला बहुत ही मज़ेदार बहुत ही कजब का tripod दिया हुए तो आज की वीडियो में हम देखेंगे इसी की detailed unboxing देखेंगे इसकी price होकर है क्या पढ़ जाती है और देखेंगे इसकी क्या build quality मेरे को मिलती है तो इस वीडियो को आगे तक ज़रूर देखेंगा साथ ही अगर आप नए मेरे चैनल पे तो कर लिजेगा मेरे चैनल को subscribe और उसके बगल में जो बेल आकान है उससे दबाके all notification को click कर दिजेगा तो आईए start करते हैं वीडियो से तो यह आप देख सकते हैं इसके retail packaging सामने की तरफ में एक look दिया हुआ है जो कि एक black color का tripod है एक look दिया हुआ है कि कैसा है यह tripod और साथ में आपको इधर कुछ information वगर दिया हुआ है क्या height आप extend कर सकते हैं जो कि मैं आगे वीडियो में आपको बताऊंगा साथ में इसकी कुछ MRP वगर दियुए जो कि आपका 2,990 के MRP दियुए पर इसकी actual price बहुत ही exciting है आगे मैं वीडियो में वो भी बताऊंगा तो आई इस box को फटा-फट से कर लेते open और इस box को open करते ही मेरे को यह एक bag मिल जाता है और यह bag एक बहुत-पधां बढ़िया लुग दिया हूए इसमें आपको यह एक रोप भी दिया हूए जो कि आप आसानी से इसको अपने कंधे पे टांग भी सकते हैं तो यह travel करने में घृक ही आसान है आप आसानी से इसको लेकर ट्राइबल भी कर सकते हैं और हम इसको open कर लेते हैं फटा फट से और देखते हैं अंदर tripod की quality क्या क्या दी हुई है तो यह आप देख सकते हैं यह निकल गया है tripod जो कि एक black color में दिया हुआ है और इसका back भी दिया हुआ है बहुत ही बढ़िया back दिया हुआ है इसके साथ में बहुत ही गजब का back दिया और दिया हुआ है तो आईए इस tripod को extend करके देख लेते हैं कितना कितना ही extend हो जाता है तो यह आप देख सकते हैं यह मैं इसको flip करूँगा इस तरीके से आपको 3 layer मिल जाता है एक तो इतना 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 इसटिक आपको नियर बाउठ 14 इंच 15 इंच नियर बाउठ यह extend होता ह एक श्टिक तो इस तरीके से आप सारी श्टिक जो है इस तरीके से यह आप देख सकते हैं यह आप एक्षेंट करके इसको लॉक कर सकते हैं और फिर इसको फिलिप करके next श्टिक इसको ओपन करके इसको फिर लॉक कर सकते हैं तो इस तरीके से आप तीनों श्टिक के साथ कर ल इसको और यह आप देख सकते हैं ट्राइपोड पूरा यह इस तरीके से यह स्टैंड हो जाता है और यह देख सकते हैं इसका यह एक्च्वल यहां तक यह स्टैंड हो जाता है इसमें आपको एक लिक्विड भी देखने को मिल जाता है यहां साइड में आप देख सकते हैं ग् पूरा बि καर सकते है आपको यह आपको पूरा लूस करेंगे तारीक करने की यहां को जाते हैं पूश करके आप इसको फिल्सक्राइब हो सकते हैं इस तरीके से इसका lock system बहुत ही गजब का दिया हुआ है और बहुत से में दिया रहता है कि जो है मतलब यहाँ आपको एक screw खोलना पड़ता है फिर आप इसको flip कर सकते हैं पर इसमें बहुत ही अच्छा दिया हुआ है यहाँ आप देख सकते हैं यह push का एक लिखा हुआ है तो यह part को आप push करते हैं उसके बाद आप इसको जो है आसानी से इसको आप rotate भी कर सकते हैं इस तरीके से अगर आपको जैसे टिक टॉक होगरे वीडियो लोग बनाते हैं तो उस तरीके से आप इस तरह ही लगा सकते हैं और अगर आपको इसमें mobile वगर के लिए holder लगाना है तो वो यूजर को अगर यह tripod यह बहुत ही amazing है और इसकी जो price है वो है near about 16,000 के आसपास में और इसकी price थोड़ी fluctuate होती रहती कभी 100 rupees above रहता है या कभी 100 rupees low रहता है तो near about 1600 price में एक बहुत ही अच्छा build quality वाला tripod है और यह मैं इसको निकाल देता हूँ फटा फट से अभी जो इसकी height दी हुई है इतने stage पे वो है आपके near about 45 inch की height दी हुई है पर इसको आप और भी extend कर सकते हैं यह आप देख सकते हैं यह एक screw open करने के लिए दिया हुआ इतना बड़ा सा इसको rotate करने के लिए plastic का तो इसको आप open करके इसको आप जो है ऐसे करके उपर भी कर सकते हैं तो यह अगर आप extend करते हैं इसको तो इसकी जो total height मिल जाती है वो है अपने को 57 inch के आसपास इसकी जो total height अपने को मिलती है वो near about 57 inch के आसपास मिल जाती है तो यह एक बहुत ही बढ़िया budget में आने वाला एक बहुत ही अच्छा सा यह आप देख सकते हैं यह मैंने इसको पूरा ही जो है extend कर दिया है और यह एक पूरा इतना extend हो जाता है यह भी near about 14-15 inch तो यही पूरा extend हो जाता है और यह इस तरीके से आप देख सकते हैं पूरी height आप इसकी measure कर सकते हैं पूरा ही आसानी से जो है पूरा अच्छे quality में आपको दिया हुआ है build quality की बात करें build quality बहुत ही अगर आपको इसी तरीके से कोई भी वीडियो बनाना हो यह YouTube पे कोई भी वीडियो बनाना हो तो आप यह tripod के साथ जा सकते हैं नीचे में आपको link provide कर दूँगा वहां से जाके आप purchase कर लिजेगा तो आज की वीडियो में बस इतना ही उमीद करता हूँ यह वीडियो आपको बहुत ही जादा पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आयो तो इसे like जरूर से कर दीजेगा और अपने friends अभी लोग के साथ share भी कर दीजेगा कि इस समय ट्रिक टॉक पे भी बहुत trending चला है तो ट्राइपोड का नीट तो सभी कोई है तो अगर आपको कोई भी दिखका तो कोई भी doubt हो तो आप नीचे comment section में मेरे से pull देगा बाकी आपको link दे दिया हो वहाँ से जाके आप purchase कर दी गया तो मिलता हूं अगली वीडियो में आज के लिए धन्यवाद